Hello friends, good morning to all of you. आठ DECEMBER के सारे top current affairs में आपका स्वागत है। और हमने और भी सब्जेक्ट्स की प्रैक्टिस सेट अब बनाने शुरू कर दिए हैं और जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वो डिफरेंट प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं और सारे प्रैक्टिस सेट को प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है। लगभग तीन से चार महीने अभी एग्जैक्ट टाइम है, उसके बाद फॉर्म भी आने शुरू हो जाते हैं। फॉर्म आप भरोगे, एग्ज़ाम्स अपने दोगे तो टाइम बहुत कम बचता है। तो अभी थॉरोली पढ़ने का टाइम है, लास्ट टाइम में बहुत कम समय बचता है। इसके साथ साथ ये current affairs और भी जो जनरल कंपटीशन के एग्ज़ाम हैं उनमें काम आएगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, PDF वहाँ पे भेजे जाते हैं, आप प्लीज़ उसे ज्वाइन कर लो। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अग्रणी उद्योग निकाय फिक्की, ठीक है, न्यू प्रेसिडेंट ऑफ फिक्की या फिक्की का अध्यक्ष किसे चुना गया है? फिक्की क्या है? ये उद्योग परिसंघ का एक तरीके से निकाय है। ये काफ़ी अहम मुद्दों में भारत सरकार को हेल्प करती है, बहुत बड़े-बड़े विचार विमर्श में भी हेल्प करती है। तो फिक्की के नए प्रेसिडेंट बनाए गए हैं उदय शंकर। इसके साथ साथ जो भी न्यू अपॉइंटमेंट हुए हैं अभी रिसेंट में, उन पे रिलेटेड एक वीडियो कंपाइल की जा रही है, वो वीडियो भी मे बी आज आ जाएगी शाम तक, तो प्लीज़ रेडी रहें उसको देखने के लिए, क्योंकि उसमें वन टाइम वीडियो होगा, सब जितने भी अपॉइंटमेंट है रिसेंट के वो आपको रिवीजन करवा दिए जाएंगे। फिक्की के न्यू प्रेसिडेंट उदय शंकर। जैसे कि आपको रॉ और आईबी के हेड का नाम पता होना चाहिए। रॉ के हेड कौन है? सामंत कुमार गोयल। आईबी के हेड कौन है? अरविंद कुमार। ठीक है, तो ये आपको याद होने चाहिए। अगला है फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स किसे कहते हैं? देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स ये है नरेंद्र सिंह कपानी। ये अमेरिका में साइंटिस्ट थे और इन्होंने फाइबर ऑप्टिक्स की एक तरीके से ईजाद किया था, इसका इन्वेंशन किया था, तो इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा फेमस है। और चूँकि इनका देहांत हुआ है इसलिए ये न्यूज़ में भी चल रहा है। Father of fibre optics Narendra Singh Kapany, exam point of view से बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है father of fibre optics. Next देखते हैं, भारत और किस देश की नौसेना के बीच पैसेज अभ्यास आरंभ हुआ है? तो पासेज जो है अभ्यास डिफेंस एक्सरसाइज ये शुरू हुआ है भारत और रूस के बीच में। किसके बीच में? भारत और रूस के बीच में। रूस ने अभी हाल ही में स्पुतनिक फाइव, ये कोरोना का वैक्सीन था, स्पुतनिक फाइव सबसे पहले इसने ही बनाया था। अभी कोरोना के वैक्सीन की बात हो रही है तो कुछ दिन पहले मैंने बताया था फाइजर वैक्सीन। फाइजर वैक्सीन को किसने मंजूरी दी है? ये ब्रिटेन ने मंजूरी दी है। और भारत भी ऐसा दावा कर रहा है कि इस महीने के लास्ट तक vaccine is ready for India. Vaccine बहुत मात्रा में भारत खरीद भी रहा है, तो ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। रूस के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं रूस के, उनका नाम क्या है? रूस के प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तिन। ये भी रिसेंट में अपॉइंटमेंट इनका हुआ है। तो यहाँ हम लोग दो चीज़ें रिवीजन करेंगे, पहले रूस का मैप देखेंगे और उससे रिलेटेड GS के फैक्ट्स एशिया के साथ रिवीजन करेंगे, दूसरा डिफेंस एक्सरसाइज। दोनों चीज़ों को आइए रिवीजन करते हैं। ये है रसिया, ठीक है। रसिया के ऊपर का जो इलाका है जो बर्फ़ से सालों भर ढका रहता है, इसे कहते हैं साइबेरिया। क्वेश्चन में पूछा गया है साइबेरिया प्रदेश किस देश में सबसे ज़्यादा है? रूस में बैकाल लेक है। कौन सा लेक है? Baikal lake. दूसरा है रूस की राजधानी है मॉस्को, जो कि यूरोप में पड़ती है। ये दुनिया का एकलौता ऐसा देश है जो दो कंटिनेंट में फैला हुआ है, एक है एशिया और दूसरा है यूरोप। एशिया और यूरोप को जो माउंटेन बांटती है वो एशिया की भी बाउंड्री लाइन है, यूराल माउंटेन। आप यहाँ देख सकते हैं क्या क्या है, यूराल माउंटेन। साइबेरियन प्लेन कहाँ है? ये भी रशिया में है। बैकाल लेक कहाँ है? रशिया में है। एशिया के बारे में कुछ कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ रिवीजन करते चलते हैं। सी ऑफ ओखोटस्क आपको यहाँ दिख रहा होगा, ये भी रशिया के पास है, एग्जाम में पूछा गया है। बेरिंग सी आपने देखा होगा, ये है बेरिंग सी। साथ ही साथ बेरिंग स्ट्रेट भी है। बेरिंग स्ट्रेट एशिया और नॉर्थ अमेरिका को अलग-अलग करता है। ये चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो डिफेंस एक्सरसाइज की मैंने बात की थी उसको भी हम लोग देख लेते हैं। चलिए डिफेंस एक्सरसाइज हम लोग रिवीजन करेंगे। सबसे पहला है हैंड इन हैंड, किसका है? भारत और चीन के बीच में हैंड इन हैंड एक्सरसाइज किया जाता है डिफेंस एक्सरसाइज। पासेज अपनी देखा आपने, भारत और रूस के बीच में। इंद्र नाम से जो भी एक्सरसाइज होंगे वो सब मनाए जाते हैं, सॉरी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं भारत और किसके बीच में? रूस के बीच में। और कुछ कुछ अलग भी हैं जिसमें इंद्र नाम लगा है, जैसे इंद्रधनुष, ये है ब्रिटेन के बीच में। Ajay warrior, Indradhanush Ajay warrior, please paper पे एक जगह नोट करते चलें, इंद्रधनुष अजय वारियर दोनों ब्रिटेन के समय, ठीक है। इसके पहले भारत और अमेरिका के बीच में पासेक्स एक्सरसाइज हुआ था, पासेक्स, पैसेज और पासेज दोनों में अंतर है, पासेक्स है, एक में एक्स है और एक में पैसेज है, दोनों चीज़ों को ध्यान से देखिए, ठीक है। मिलन 2020 का आयोजन कहाँ हुआ था, इस बार एग्जाम में पूछा जाएगा। विशाखापट्टनम में हुआ था मिलन 2020। ये बहुपक्षीय था, मतलब मल्टीलैटरल देश के लोग थे इसमें। एक और है सिन्यू मैत्री, नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए, सिन्यू मैत्री, ये भारत और जापान की वायुसेना के बीच में। अगला है Garud six, Garud six defence exercise. Garud किसके बीच में हुआ था? गरुड़ हुआ था भारत और फ्रांस के बीच में, ठीक है, गरुड़। अगला है समुद्र शक्ति, समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया के बीच में, ठीक है, भारत और इंडोनेशिया के बीच में समुद्र शक्ति। नेक्स्ट है स्लाइनेक्स, ये तो बहुत इजी है, S L I N E X, तो इसको आप लोग जरूर याद कर लोगे। स्लाई से श्रीलंका, समुद्र शक्ति भारत और इंडोनेशिया। मालाबार एक्सरसाइज, ये मल्टीलैटरल होता है, चार देश इस बार इसमें, एक और देश ऑस्ट्रेलिया भी पार्टिसिपेट किया है। भारत, जापान, अमेरिका हर साल इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इस बार ये नौसेना का होता है, ठीक है, नौसेना का अभ्यास होता है मालाबार। वरुण, अब देखिए आपको अभी कुछ देर पहले मैंने गरुड़ बताया था, गरुड़ भी है भारत और फ्रांस के बीच में और वरुण भी है, ये भी भारत और फ्रांस के बीच में है। चलिए अब कुछ और देख लेते हैं। सिमबैक्स, कुछ डिफेंस एक्सरसाइज में ट्रिक से याद करिए, S I M B A X, तो सिंगापुर और इंडिया मिलके जो एक्सरसाइज करते हैं उसको कहते हैं सिमबैक्स। ऑस इंडेक्स, इसको तो आप एक बार में याद कर लोगे, A U S I N D E X, AUSINDEX, इसको कौन कौन सा देश ऑर्गेनाइज करता है ऑस इंडेक्स को? ऑस्ट्रेलिया और इंडिया। तो थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आपका रिवीजन पूरा हो जाएगा। धर्म गार्डियन, धर्म गार्डियन भारत और जापान के बीच में। वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच में, वज्र प्रहार। युद्ध अभ्यास ये भी है भारत और अमेरिका के बीच में। नोमैडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के बीच में, नोमैडिक एलिफेंट भारत और मंगोलिया के बीच में। प्रबल दोस्तिक, प्रबल दोस्तिक ये भारत और कजाकिस्तान के बीच में। भारत और नेपाल के बीच में कौन कौन है? सूर्य किरण, सूर्य किरण, ठीक है। भारत और थाईलैंड के बीच में, थाईलैंड के बीच में है मैत्री, ठीक है। शक्ति भी एक्सरसाइज है, ये थल सेना के बीच में होता है भारत और फ्रांस के बीच में। अब देखिए वरुण, गरुड़ और शक्ति तीनों हो गया भारत और फ्रांस के बीच में। अगला है भारत और जापान के बीच में एक और एक्सरसाइज है सहयोग काजिन, सहयोग काजिन, ये नौसेना के बीच में होता है, भारत और जापान के बीच में। उसी तरीके से धर्म गार्डियन भारत और जापान के थल सेना के बीच में था, ठीक है। और सिनियो मैत्री भारत और जापान के वायुसेना के बीच में था। तीनों में अंतर समझ में आया? चलिए, इस हिसाब से मैंने, मैं ये समझ रहा हूँ कि काफ़ी सारे आपके रिवीजन हो चुके हैं, तो अब आगे बढ़ते हैं। रिवीजन करने का सबसे अच्छा तरीका है बार-बार चीज़ों को पढ़ें, जहाँ भी मिले उसे रिवीजन करें और रिवीजन करें, बार-बार देखकर, सुनकर, समझकर, ठीक है। तो एक क्वेश्चन में काफ़ी टाइम लगा, लेकिन आपके बहुत सारे पॉइंट्स रिवीजन हो गए। Thank you so much for watching. अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हाल ही में किस बैंक ने एमएसएमई के लिए RuPay business credit card launch किया है? एमएसएमई होता है micro small and medium enterprises. इसके लिए एक्सिस बैंक ने RuPay business credit card launch किया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किस पूर्व प्रधानमंत्री के नाम पर एक स्मारक डाक टिकट जारी करने का ऐलान किया है? तो स्मारक डाक टिकट बनेगा किसके नाम पे? इंद्र कुमार गुजराल के नाम पे। किसके नाम पे? इंद्र कुमार गुजराल के नाम पे। अभी कुछ दिन पहले एक और प्रधानमंत्री न्यूज़ में थे, H D Deve Gowda, H D Deve Gowda, क्योंकि इन्होंने राज्यसभा की सदस्यता ली है। अब प्रधानमंत्री की बात हो रही है तो ये भी देख लेते हैं कि अभी सत्रहवां लोकसभा का सेशन चल रहा है और हमारे जो प्रधानमंत्री हैं वो नरेंद्र दामोदर दास मोदी। ये किस क्रम के प्रधानमंत्री हैं या राष्ट्रपति किस क्रम के राष्ट्रपति हैं, ये सब पूछा जाता है। तो सत्रहवीं लोकसभा के प्रधानमंत्री हैं कौन? हमारे नरेंद्र मोदी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। सत्रहवीं लोकसभा के बहुमत से चुने गए हैं। According to Fortune magazine, Fortune एक मैगजीन है, बहुत दुनिया की लीडिंग मैगजीन है, इसके हिसाब से who is the 2020 business person of the year awardee, मतलब 2020 का, 2020 का business person of the year award Fortune magazine के हिसाब से कौन है, किसे दिया गया है, बताइए इसका राइट आंसर। तो ऑप्शन में आपको दो नाम दिख रहे होंगे, अजय बंगा और शांतनु नारायण। इन दोनों को प्लीज़ याद रखिएगा, दोनों ऑप्शन में होगा तो दोनों होगा, इसलिए ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में टाइम मैगजीन का पहला kid of the year award किसे दिया गया है? टाइम मैगजीन का kid of the year award ये दिया गया है गीतांजलि राव को। किसको दिया गया है? गीतांजलि राव को। चलिए आगे बढ़ते हैं, गीतांजलि राव को। हाल ही में 40 years with Abul Kalam untold stories नामक पुस्तक का विमोचन, मतलब inauguration, recently who inaugurated the book named 40 years with Abul Kalam, Abdul Kalam untold stories, तो ये एम वेंकैया नायडू ने इस किताब का विमोचन प्रदर्शन किया है।
नेक्स्ट है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का सबसे बड़ा खरीदार कौन देश बना है? तो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का सबसे बड़ा खरीदार देश, अब चूँकि भारत की जनसंख्या इतनी ज़्यादा है तो भारत ही बनेगा। अब रिसेंट में जितने भी कोविड नाइन्टीन से न्यूज़ रहे हैं, मैक्सिमम तो नहीं, लेकिन कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हम लोग नोट करते चलेंगे। चलिए शुरू करते हैं। इसकी उत्पत्ति जो है वुहान शहर चाइना से मानी जाती है दिसंबर 2019 में, ठीक है। कोविड नाइन्टीन जो है ये एक तरीके से इसका पहला जो नाम आया था वायरस का वो था S A R S, SARS CoV two इसे नाम दिया गया, ठीक है। फेफड़ा प्रभावित होता है। जनवरी 2020 में डब्ल्यू एच ओ ने इसे नोवल कोरोना वायरस का नाम दिया। डब्ल्यू एच ओ ने क्या दिया? Novel corona virus. अगला है 11 फरवरी 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इस वायरस का नाम कोविड नाइन्टीन रखा। 11 फरवरी को ये नाम दिया गया है, ठीक है। अगला देखते हैं, 11 मार्च को भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन को लड़ने के लिए महामारी रोग अधिनियम 1897, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महामारी रोग अधिनियम पैंडेमिक एक्ट एक लाया गया था 1897 में, ये कब लागू किया गया? 11 मार्च को, ठीक है। अगला देखते हैं, 11 मार्च को ही डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी मतलब ग्लोबल पैंडेमिक घोषित कर दिया। ये डेट ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म एक तरीके से माने तो कोरोना वायरस डिजीज कोविड ऐसा कह सकते हैं। पीपीई किट बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आया था, PPE kit personal protective equipment. Test कुछ किए जाते हैं, जैसे कि पहला टेस्ट था आर टी पी सी आर, तो इसका होगा real time polymerase chain reaction, R T P C R का फुल फॉर्म। सार्स का, सार्स भी एक वर्ड आया था इस टाइम में, एस ए आर एस मैंने अभी बताया था। सार्स का फुल फॉर्म होगा सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है। अब इंडिया के रिस्पेक्ट में कुछ question. SARS sorry Covid nineteen को महामारी घोषित करने वाला हरियाणा पहला राज्य बना था जिसने इसको महामारी घोषित किया, पैंडेमिक घोषित किया, ठीक है। जनता कर्फ्यू कब लगा था सबको याद भी होगा, तो ये लगा था 22 मार्च को, ठीक है। पंजाब राज्य ने सबसे पहले, पंजाब राज्य ने सबसे पहले कर्फ्यू लगाया कोरोना वायरस के चलते, और कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य था राजस्थान। अब यहाँ तीन चीज़ें हैं, सबसे पहला कर्फ्यू लगाया पंजाब ने, राजस्थान ने सबसे पहला लॉकडाउन लगाया, और इसे सबसे पहले पैंडेमिक या महामारी घोषित किया था हरियाणा ने। तीन चीज़ें आपको क्लियर एंड लाउड समझ में आनी चाहिए। हरियाणा पहले पैंडेमिक घोषित किया, राजस्थान लॉकडाउन और पंजाब ने कर्फ्यू। कोरोना वायरस के कारण संपूर्ण भारत में प्रथम बार लॉकडाउन कब लगाया गया? तो लॉकडाउन लगा 23 मार्च को।
ठीक है। और इसके लिए जो फंड बनाया गया था उसका नाम क्या था? पीएम केयर्स फंड। जो दवा पहले दफ़ा में लॉन्च की गई थी एक तरीके से मलेरिया की दवा थी हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन, और इस दवा का पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर देश था इंडिया, क्योंकि मलेरिया यहाँ अभी भी बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं। और कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने वाले पहले पीएम थे बोरिस जॉनसन, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे, जो बाद में ठीक भी हो गए थे। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश कनाडा था और एक साल के लिए वो रद्द भी कर दिया गया था। तीन तरीके, तीन चार तरीके के टेस्ट होते हैं, आप याद रखेंगे। True NAAT test, true NAAT test, rapid antigen test, rapid antibody test और आरटीपीसीआर। तीनों का फुल फॉर्म मैंने पहले ही बताया है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन के टाइम में बहुत सारे ऑपरेशन भी चलाए गए थे। तो ये लगभग कुछ पॉइंट्स मैंने आपको रिवीजन करा दिए हैं, आगे भी मैं रिवीजन कराऊंगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने मोजेरहाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल रखा है? Mojerhat bridge name will be changed as Jai Hind bridge, Jai Hind पुल। तो ये पश्चिम बंगाल में है। पश्चिम बंगाल में क्या है? मोजेरहाट ब्रिज। आइए मैप में इसे देखते हैं। ये है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल की राजधानी क्या है? कोलकाता। कोलकाता में दो पोर्ट है, एक तो है हल्दिया और एक है कोलकाता, ठीक है। कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम अभी भारत सरकार ने डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे रखा था। आप ज़रा ध्यान से देखिए वेस्ट बंगाल के मैप को। ये है वेस्ट बंगाल, बिहार से लगता है, झारखंड से लगता है, उड़ीसा से लगता है और बांग्लादेश से पूर्ण रूप से लगता है ईस्टर्न साइड में। अगला है भूटान से इसकी बाउंड्री लगती है और नेपाल से। इंटरनेशनल बाउंड्री जिस भी राज्य की लगती है वो अपने आप में ज़रूरी हो जाती है। जैसे कि सिक्किम यहाँ पे एक स्टेट है, इसकी तीन इंटरनेशनल बाउंड्री है, भूटान, नेपाल और ऊपर चीन। अरुणाचल प्रदेश की है भूटान, नेपाल, भूटान, चीन और म्यांमार। नागालैंड की है म्यांमार, मणिपुर की म्यांमार, मिजोरम का म्यांमार, त्रिपुरा का है बांग्लादेश। असम एक ऐसा नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है जो कि लगभग सब नॉर्थ ईस्ट स्टेट से लगा हुआ है। आप देख सकते हैं असम के गोद में पूर्ण रूप से है मेघालय, जहाँ गारो खासी जयंतियाँ हैं। और हम बात करेंगे जितने भी नेशनल पार्क हैं इस रीजन में, मैं सब आपको अभी PDF as a PDF revision करवाऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेघालय, नोकरेक और बालफक्रम, नॉर्थ ईस्ट का स्टेट था मेघालय का, नोकरेक और बालफक्रम। त्रिपुरा का है बाइसन और क्लाउडेड लेपर्ड, ये दो नेशनल पार्क है त्रिपुरा में। अगला है जो हम लोग अभी देख रहे थे West Bengal, Gorumara national park, Buxa national park, Singalila national park, Jaldapara national park, Sundarban national park. Please अगर नोट करना चाहते हो तो यहाँ से आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। फिर आते हैं हम त्रिपुरा, देख लिया आपने, और कुछ सिंगल हैं जैसे बिहार में वाल्मीकि नगर है, गोवा में महावीर हरिना वनस्थली है, बेतला कहाँ है झारखंड में, इंटांकी नेशनल पार्क कहाँ है नागालैंड में, और सिक्किम में है Khangchendzonga national park, Dudhwa national park Uttar, Uttar Pradesh में है, साथ ही साथ चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। अंडमान निकोबार में कौन कौन सा है, तो जितने भी बटन नाम से लगे हों ये सब कहाँ है अंडमान निकोबार में। रानी झांसी मरीन नेशनल पार्क ये भी अंडमान निकोबार में। सैडल पीक नेशनल पार्क कहाँ है और माउंट हैरियट नेशनल पार्क कहाँ है, तो ये दोनों हैं अंडमान एंड निकोबार में। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरा ये प्रयास रहता है कि दो तीन सौ अलग से जीएस के फैक्ट्स आपको दे दूं ताकि आपका टाइम बचे। हाल ही में वायु प्रदूषण के कारण विश्व की पहली मृत्यु कहाँ दर्ज की गई है, तो ये ब्रिटेन में दर्ज की गई है। और ब्रिटेन पहला क्लाइमेट इमरजेंसी लगाने वाला देश था, दूसरा था आयरलैंड, और अभी हाल में न्यूजीलैंड के द्वारा क्लाइमेट इमरजेंसी लगाया गया है। मैंने पिछले दिन के current affairs में बताए भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने रायमोना राष्ट्रीय उद्यान मतलब नेशनल पार्क को मंजूरी देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है, मतलब इसे एक नेशनल पार्क बनाया जाएगा, तो ये है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने दास श्रम का हवाला देते हुए मतलब स्लेव लेबर का हवाला देते हुए चीन से कपास के आयात पे प्रतिबंध लगा दिया है? यह है अमेरिका, ठीक है। ये आपको गेस करने की जरूरत नहीं है, ये आपको पहले से ही पता होगा। किस राज्य ने गर्भवती महिलाओं के लिए लंच बॉक्स स्कीम शुरू की है? तो ये तेलंगाना सरकार ने की थी। पिछले दिन के current affairs में मैंने डिटेल में बताया था। अगला है चांद पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश, तो ये है चीन। Asian of the year 2020 award दिया गया है आदार पूनावाला को। और आईटीबीपी ने अपने लड़ाकू कुत्तों का नाम किस क्षेत्र पर रखेंगे? तो ये रखेंगे लद्दाख के नाम पे। बेल्जियन मेलिनोइस। आईआईटी वैश्विक सम्मेलन 2020 की अध्यक्षता किसने की? तो ये है नरेंद्र मोदी ने इसकी अध्यक्षता की। अब जो क्वेश्चन आपको कमेंट करना है, भारत की पहली प्राइवेट सैटेलाइट कंपनी पिक्सल ने अपना सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? Pixxel who is the first private satellite company in India has agreement with which company? The following companies name NSIL, Nana, NASA, ESA, JAXA. NASA full form is National Aeronautical Space Administration, NSIL New, New Space India Limited, ESA European Space Agency और जाटा इस जापान की एजेंसी है। तो ये सब आपको याद रखना है। New Space India Limited, NASA, ESA और जाटा में से जो भी राइट आंसर होगा उसे आप कमेंट बॉक्स में विथ फुल डिटेल कमेंट करें। Thank you so much for watching, bye for now.